मैं हूँ डॉर्टर एसके गुपता और यह हमारे मरीज हैं यह सितंबर के महिने में हमारे पास आये थे और लगबग तीन महिने में यह बिलकुत ठीक हैं और शुरू में इनकी तक्लीब थी कि इनको जो है थायरोड की मिमारी थी और इनका टी एसे था अठतर जब हमने इनकी जाच की तो हमने जाना कि इनको पहले कहीं पर जबान के अंदर कैंसर हुआ था जिसकी वज़े से इनको बिजली की सिकाई की गई थी और उस बिजली की सिकाई के बाद इनका थायरोड पूरी तरह खराब हो गया जिसकी वज़े से इनका जो थायरोड स्टिमुलेटिक हार् था वो बहुत बढ़ गया और इनको हाइपो थारेडिजम हो गया और जब यह हमारे पास आए थे तो इनकी में कंप्लेंट यह थी कि इनको सेक्स में बहुत परिशानी है इनके लिंग में तराव नहीं आता है जब हमने इनकी जाज की तो इनका टी एसेच अट्तर मिला इनका जो लिपिट प्रॉफाइल था वह बहुत खराब था इनका ट्राइडिस बहुत जादा थे और इनका टैसेश्टरॉण काफी काम था इसके बाद हमने इनका ट्रीक्मेंट प्रारम किया और हमने इनको इनके बजन के अनुसार केवल सौ माइक्रोग्राम की बोली थी और उससे इनका जो कॉलिस्टॉल था वो भी कम हो गया इनका बजन भी 84 किलो से 76 किलो आ गया इनके थायराड भी ठीक हो गई इनको जो सेक्स में परिशानी थी भो भी कम हो गई अब इनको लिंग में तनाव आप भी पूरीत रहाता है और यह पूरीत है संतुस्ट है आए इसे बाग करते हैं आप बताएं यह आपकी दिवेट कैसी है आपको आराम है आपको कोई परिशानी तो नहीं हुई आप केवल एक गोली से ठीक हो गई किया आपको अचरश नहीं लगता अचमबा लगता है और आपका बजन भी काफी काम हो गया आप अपने आपको फृतिला मेहसूस करते हैं और आपको जो परिशानी थी तनाओं की भो भी ठीक हो गई और यह पूरी तरह संतुस्ट हैं तो अपने सभी मरीजों को हम यह कहना चाहते हैं कि अगर आपका टीएसेज बहुत जादा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपको थाराउक्षिन की गोली बहुत जादा डोज में लेनी पड़ेगी आपकी थाराउक्षिन की डोज इसे थाराउक्षिन की गोलेलेने से ही ठीक हो जाता है अगर आपको थाराउक्षिन की बिमारी है तो अपने डॉक्टर से मिलकर के उसका समुचित निजान करें उसकी जाच करवाएं और उनकी सदा से इलाज करें आप ठीक अवश्य हो जाएंगे दन्यवार